हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rama Sir में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं seed bank of India SIDBI नई भर्ती ग्रेड ए। जी हाँ, small industries development bank of India नई भर्ती ग्रेड ए 2023 से रिलेटेड जानकारी के बारे में, <clears throat> जिसमें असिस्टेंट मैनेजर के पदों पर नई वैकेंसी आ चुकी है। लास्ट डेट 28 नवंबर निर्धारित किया गया है। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं वैकेंसी के बारे में। Small industries development bank of India अर्थात SIDBI grade A assistant manager recruitment 2023 का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, एडवर्टाइजमेंट जारी हो चुका है। Interested candidates official website visit करके वहां से अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। बने रहिए वीडियो के एंड तक, डिस्कस करेंगे संपूर्ण जानकारी के बारे में, क्वालिफिकेशन से लेकर के लास्ट डेट और एग्जाम डेट तक का डिस्कशन आज के इस वीडियो में करने वाले हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो आप देख सकते हैं जो एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है वह 8/11/2023 से इसका फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ, अट्ठाईस ग्यारह माफ माफ करें आठ ग्यारह दो हज़ार तेईस से इसका फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो चुका है। और लास्ट डेट रजिस्ट्रेशन के लिए बात करें तो अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार तेईस, जी हाँ दोस्तों, अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार तेईस फॉर्म फिलअप करने के लिए अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। उसी दिन रात्रि बारह बजे तक अर्थात अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार तेईस को रात्रि बारह बजे तक आप ऑनलाइन फीस पेमेंट भी कर सकते हैं। एग्ज़ाम डेट की बात करें तो दिसंबर 2023 या जनवरी 2024 में इसका एग्ज़ाम होनी, होना सुनिश्चित हुआ है। मेंस एग्ज़ाम डेट आपका जो है वह चौबीस नौ दो हज़ार बाईस, माफ़ करेंगे यह मिस्टेक से प्रिंटेड है, तो दिसंबर 2023 या जनवरी 2024 में इसका एग्ज़ाम होना सुनिश्चित हुआ है। ये 2024 होना चाहिए, गलती हो गया है यहाँ पर, तो 2024 में ही आपका एग्ज़ाम होगा, कंफर्म मान करके चले। एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए, इकोनॉमिकल वीक सेक्शन के लिए एक हज़ार एक सौ रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है, जबकि एस सी, एस टी और दिव्यांग कैंडिडेट्स के लिए सिर्फ और सिर्फ एक सौ पचहत्तर रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। शुल्क का भुगतान आप debit card, credit card, net banking के माध्यम से भी कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात कर लेते हैं एज लिमिट और अन्य क्वालिफिकेशन के बारे में, उसका भी डिस्कशन आज की इसी वीडियो में हम करने वाले हैं। बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो डिस्कस करते हैं SIDBI assistant manager notification 2023 के एज लिमिट की। तो जो इसके आयु की गणना की जाएगी वह आठ ग्यारह दो हज़ार तेईस अर्थात फॉर्म फिलअप होने स्टार्ट होने के दिन से ही इसके आयु की गणना की जा रही है। आठ नवंबर 2023 से इसके आयु सीमा की गणना की जाएगी, जिसमें अधिकतम न्यूनतम आयु सीमा का कोई जिक्र नहीं है, जबकि अधिकतम आयु सीमा की बात करें तो 30 वर्ष निर्धारित किया गया है।
Small Industries Development Bank of India Grade A recruitment के हिसाब से आपको एज में भी छूट दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों बात कर लेते हैं Seed Bank of India assistant manager recruitment 2023 के टोटल वैकेंसी डिटेल्स की। तो कुल पदों की संख्या 50 निर्धारित की गई है, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 22 सीटें निर्धारित की गई हैं, जबकि अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए 11, E W S economical weak sections के लिए 5 और S C S T S C के लिए 8 और एस टी के लिए <clears throat> 4 पद निर्धारित किए गए हैं। कुल पदों की संख्या 50 निर्धारित की गई है। पोस्ट नेम है हमारा assistant manager grade A, total पदों की संख्या 50 है। बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी डिटेल्स की, तो bachelor degree in any stream. जी हाँ दोस्तों, किसी भी स्ट्रीम से आपके पास बैचलर की डिग्री है तो आप इसको फॉर्म फिलअप करने के लिए पात्र हैं, लेकिन इसमें और भी इसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगा हुआ है, इसका भी डिस्कशन आपको करा देते हैं। तो चलिए वीडियो के कटिंग में आगे देख लेते हैं कि क्या आप इसके अलावा भी क्वालिफिकेशन मांग करके रखा है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, इसके अलावा जो आपका क्वालिफिकेशन मांगा है, आपका बैचलर डिग्री 60% मार्क्स के साथ होना चाहिए। लेकिन दोस्तों एस सी एस टी और दिव्यांग कैंडिडेट्स अगर हैं तो उनके लिए 55% मार्क्स भी <clears throat> मान्य है। इसके अलावा दोस्तों बात कर लेते हैं अथवा आपके पास क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो इसके अलावा आपके पास अगर C A, C S, C W A, C T A, C M A की डिग्री है तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए एबल हैं, मान्य हैं। इसके अलावा दोस्तों बैचलर डिग्री इन लॉ या अर्थात एल एल बी की डिग्री आपके पास है तो भी आप इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, लेकिन आपको 60% एल एल बी में होना चाहिए। S C S T candidates हैं तो 55% मार्क भी अलाउ है। और दोस्तों इसके साथ साथ आपके पास दो या तीन वर्ष का, दो से तीन वर्ष का अनुभव भी होना आवश्यक है। जी हाँ दोस्तों, इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स को यह सलाह दी जाती है कि वो फुल नोटिफिकेशन को एक बार ज़रूर पढ़ लें। किसी प्रकार की समस्या आने पर या कोई जानकारी समझ में न आने पर आप हमसे भी डायरेक्टली फ़ोन नंबर के माध्यम से भी संपर्क कर सकते हैं। आपको हमारा फ़ोन नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चैनल के मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं या दोस्तों कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी छोड़ सकते हैं। किसी प्रकार की सलाह या सुझाव देना चाहते हैं तो उसकी भी जानकारी आप कमेंट के माध्यम से ही दे सकते हैं या आप हमारे डायरेक्ट नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों how to fill SIDBI assistant manager grade A examination to online form 2023, इसके लिए हमने कोई सेपरेट वीडियो अभी नहीं बनाया है। देखते हैं जैसे ही अगर आप जानकारी निकल कर आएगी हम सेपरेट वीडियो बना देंगे स्टेप बाय स्टेप। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, वीडियो को अधिक लंबा नहीं करेंगे दोस्तों। मिलेंगे आप सभी से एक नई वैकेंसी के साथ, एक नई डिटेल्स के साथ। लेते हैं विदा। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नई वीडियो के साथ। Till then good bye, thank you.